हलो गाईज आज के इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ एक स्विंग स्टॉक ठीक है इससे पहले कि हम इस स्टॉक को डिसकस करें हम दोग अपने प्रिवियस स्टॉक को डेख लिखते है हमने दो दिन पहले डिसकस किया था LIC इंडिया को जिसमें आप देख सकते हो कि अल्डेडी 8.19% का प्रॉफिट हो चुक है और इसको हम कल बुक करेंगे ठीक है और यहां पर LIC के साथ साथ हम दो यहां पर कोल इंडिया को देखते हैं तो कोल इंडिया में यहां पर आप देख सकते हो आज के दिन में अल्मोस्त 2% का प्रॉफ चैंका मौन होब है तो इसको हम कल होलो करेंगे ठीक है तरयल करेंगे फिर उपर की तरफ हम लोकmeyeट करेंगे तो आज के इस विडियो में जो स्टॉक के बारे में हम डिस्कस करने वाले है उसका नाम है ठीक है उसका नाम है यह इवी का बहुत फेमस नाम है ठीक है इवी सेक्टर का तो इसका नाम है उलेक्टर ग्रीन टेक ठीक है तो यहां पर अल्डी में एक टेंड लाइन बना के बैठा हूं ठीक है तो यहां पर एक एक और लाइन हमको चाहिए रहेगा, जिसको मैं देख पा रहा हूँ, तो हमको एक horizontal लाइन चाहिए, ठीक है, तो इसको अगर मैं यहाँ पर ऐसे खीच दो, तो अब मैं आपको समझाता हूँ कि मैंने क्या किया है, ठीक है, अब यहाँ पर देखो, दो indicators जो कि मैं regularly use करता personal analysis के लिए, एक मैं use करूँगा अपना RSI, ठीक है, और एक मैं use करूँगा volume, क्योंकि बिना volume के मैं trade नहीं करता हूँ, ठीक है, अब यहाँ पर एक चीज़ में दिखा देता हूँ, सबसे पहले तो, ठीक है, analysis आप समझो, price यहाँ से uptrend गया, यहाँ से एक major rejection लिया, ठीक है major rejection लियने के बाद, यह demand zone है, ठीक है, demand zone है, यहाँ पर आते ही, price वापस उट गया, वो भी अच्छे candle के साथ, strong candle के साथ, फिर नीचे गिरा, फिर यहाँ पर demand लिया, फिर यहाँ पर उटा, यहाँ पर भी same, ठीक है, तो यहाँ पर चार ऐसा zone मना है, जहाँ से price बार बार उ जो है, इस line को test किया, और थोड़ा सा candle ने इसको breakout दे दिया, ठीक है, हम इसको desktop site में करते है, ठीक है, थोड़ा और clearly देखेगा, ठीक है, हम इस पर चले जाते है, Electra, ठीक है, Electra Green, ठीक है, अब यहाँ पर मैं बता देता हूँ, ठीक है, हम लोग को indicator कहाँ गया, just a second, volume and RSI, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो, आज के दिन ने इसने breakout दिया है, अभी जो अपना RSI है, अभी आप आप देख पा रहे हो, almost 60 के लेवल पे, अभी 58.9 है, अभी 60 पर आया नहीं है, लेकिन 58.9 है, ठीक है, जो कि अभी strength तो दिखा रहा है, लेकिन जब 60 के उपर cross कर जाएगा, जब greater than 60 हो जाएगा, तब हम को लएगा कि entry यहाँ पर बनता है, ठीक है, हम यहाँ पर थोड़ा सा risk लेके entry ले सकते है, ठीक है, कल के दिन में मैं risk लेने के लिए इसलिए बोल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर आप volume देखो, ठीक है, आप यहाँ पर volume sprouting कहाते है, ठीक है, volume sprout, यानि कि अचानक से single day में काफी ज्यादा volume इसमें आ जाना, तो अभी तक EV sector ने उतना rally नहीं दिखाया, तो चांसे से कि अब जो है, EV sector भी rally दिखाया, ठीक है, तो हम लोग कल यहाँ पर risk लेंगे, ठीक है, क्योंकि कल अब जिस्ट थोड़ा सा ही breakout प्रॉपर breakout नहीं है, लेकिन volume बहुत तकड़ा है, ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इस level पर SL को रखेंगे, ठीक है, इस level पर SL को रखेंगे, और target जो है, मैं आपको बता देता हूँ, target कितने का रख सकते है, हम लोग, target लग बख यहाँ से लेकर, क्योंकि का major support zone है, ठीक है, यहाँ से लेकर, यहाँ तक का, हम लोग ऐसे यहाँ पर target रख सकते है, ठीक है, तो मैं इसको थोड़ा से उपर जोन करूँ न, तो लग बख हम लोग 2251 का target रख सकते है, और हम लोगों का SL में यहाँ पर थोड़ा उपर कर देता हूँ, तो SL हम लोगों का बैटेगा, लग बख, अभी क्योंकि थोड़ छोटा SL लेके हम लोग चलेंगे, ठीक है, तो 1693 के हम लोग का SL चलेगा, ठीक है, यहाँ पर major support है, ठीक है, यह जाना तो stock ऊपर ही जाना है, वैसे long term में अच्सा stock है, लेकिन अभी short term के अगर मैं बात करूँ क्योंकि हम swing trader है, swing की बात कर रहे है, तो यह अपना target रहेगा और यह अपना SL लेगा, ठीक है, कि मैं क्यों इस conclusion पर आया, as usual, है ना, number one की volume sprout है, ठीक है, मैं तभी interest होता हूँ कोई भी stock में, जब भी मेरे कहा तो volume sprout में ले या तो accumulation of volume में ले, over few days, ठीक है, दूसरा, RSI almost 60, अभी 60 नहीं है, ठ strength तो है, stock में, ठीक है, यह और उपर से जो आज breakout हो है, अच्छे तरीके से breakout हो है, और यह जो particular pattern है, यह जो pattern breakout हो है, इसको हम लोग कहते है, descending triangle breakout, ठीक है, अगर आप देखो तो यहाँ पर जो है, triangle नीचे की तरफ जा रहा है, तो इसको हम कहते है, descending triangle breakout, तो इसमें entry ले सकते है हम लोग ट्राइ करेंगे, ठीक है, LIC और को लिड़ने में तो लग अच्छा रहा, अगर market कल भी अच्छा रहा और EV sector कल भागा, तो यहाँ पर भी हमको अच्छा घजर return देखने को मिल सकता है, ठीक है, आज अगर तो आपको वीडियो पसंद है, नए वीडियो में बहुत जल्दम फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए, अलविदा, शब्बा, खेर, गुट नाइट, एंड सायो नहरा.